नमस्कार, Gayatri jyotish kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को mor pankh का एक ऐसा अद्भुत चमत्कारिक और कमाल का उपाय बताऊंगा जिसे सुनकर आप हतप्रभ हो जाएंगे। आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपको स्वयं पता चल जाएगा। हर समस्या के समाधान से जुड़ा है mor pankh. Mor pankh के बारे में आप लोग जानते ही हैं, भगवान श्री कृष्ण तक इसे अपने मुकुट पे हमेशा पहने रखते थे, लगाए रखते थे। इसका कारण यह था कि mor pankh में मायावी शक्तियों का वास लंबे समय तक रहता है और mor pankh का ज्योतिष शास्त्र में यंत्र शास्त्र हो, तंत्र शास्त्र हो, मंत्र शास्त्र हो, तीनों में उपयोग है। इसको इन शास्त्रों में अपने आसपास रखकर उसका प्रभाव लंबे समय तक व्यक्ति रख सकता है। मंत्र यदि इसमें को पास रख के जापे तो उस मंत्र का प्रभाव लंबे समय तक रहेगा। इसी तरीके से कोई अन्य प्रक्रिया भी का प्रभाव भी लंबे समय तक रहता है। यहाँ पर को मैं आपको mor pankh के वो चमत्कारिक उपाय बताऊंगा जिसको पढ़ते समय मैं खुद हैरान हो गया था। बताया गया है कि mor pankh को सोमवार के दिन लाना चाहिए और सोमवार के दिन इसे घर पे किसी पात्र में दही या मक्खन पूरा भर के उस पे डुबोकर अपने मंदिर या उत्तर दिशा के पास पे रख देना चाहिए और जिस उद्देश्य से कोई मनोकामना है, कोई कार्य है, उस उद्देश्य का वहां पर को थोड़ा स्मरण करना चाहिए। उपाय मंत्र रहित है, मंत्र का कहीं पर भी कोई प्रयोग नहीं है। अब बताया गया है यदि आपको आपका जो मनोकामना है वह अपनी जगह है, यदि आप कर्ज मुक्ति से, यदि आपके ऊपर कर्जा है, ऋण हो रहा है, आप कर्ज से मुक्त नहीं हो पा रहे हैं, तो आप मंगलवार को इस mor pankh को निकाल कर रख दें वहीं पर को, या दूसरे पात्र में दही मक्खन लेकर उसमें डुबो दें और जिसमें यह पहले था, सोमवार को जिसमें डुबोया था, उस पात्र को लेकर किसी हनुमान जी के मंदिर के पास चले जाएं, वहां पर को आप उसे छोड़ दें या किसी पवित्र स्थान पर उसको छोड़ दें या किसी जीव जंतु को भी आप उसे खिला सकते हैं क्योंकि वह पवित्र है, उसमें सिर्फ आपने mor pankh डुबोया है। यहाँ तक कि आप भी उसका सेवन कर सकते हैं। यदि आपको कर्ज मुक्ति है तो आप मंगलवार के दिन आप किसी भी समय इसको लेके जाएंगे और दूसरे वाले में चाहें तो mor pankh को डुबो सकते हैं, नहीं तो कुछ समय के लिए आप उसको वैसे भी रख सकते हैं, यह आपकी मर्जी पे निर्भर करता है। ठीक इसी तरह से सोमवार को तो यह फर्स्ट टाइम पे रखना ही है। बुधवार के दिन यदि आपको नौकरी प्राप्त नहीं हो पा रही है, कोई सफलता आपको प्राप्त नहीं हो पा रही है, किसी विशेष कार्य में आप बहुत लंबे समय से कार्यरत हैं और प्रयासरत हैं और सफलता नहीं मिल पा रही है, तो बुधवार के दिन इसे नज आप जो सोमवार के दिन रखा है, mor pankh की सेम वही प्रोसेस दूसरे वाले में डुबो सकते हैं या वैसे ही रख सकते हैं। इसे किसी गणेश जी के मंदिर पे आप ले जा सकते हैं या किसी गौ माता को या उसके बछड़े को भी आप इसे खिला सकते हैं या किसी पवित्र स्थल पर भी इसे आप छोड़ सकते हैं। नदी में इसे आप विसर्जन कर सकते हैं, जीव जंतुओं को आप खिला सकते हैं। यह आपकी अपनी सुविधा पे निर्भर है। यदि किसी लड़की का विवाह नहीं हो पा रहा है तो उसे गुरुवार के दिन इस को किसी भगवान विष्णु के मंदिर के समीप छोड़ना चाहिए या पवित्र उस पे, और इसी तरीके से इसको बदलकर आगे को प्रक्रिया हर चीज में प्रारंभ चलते रहेगी। पुरुष का विवाह नहीं हो पा रहा है, किसी लड़के का विवाह नहीं हो पा रहा है, तो शुक्रवार के दिन इस प्रयोग को, इस उपाय को वह कर सकता है। ठीक इसी तरह से जैसे हम पूर्व में आपको समझाते हुए आ रहे हैं। यदि किसी व्यक्ति को धन की समस्या है, धन कहीं फंसा हुआ है, नहीं मिल पा रहा है, या कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई समस्या है, या किसी भी प्रकार की कोई इस तरीके से बाहरी समस्या है, दैवीय समस्या है, तो शनिवार के दिन शनि मंदिर के समीप या शमशान के समीप इसको छोड़ देना चाहिए, या किसी भैंसे को या कुत्ते को या दही या ये चीज़ खिला देनी चाहिए। बाकी आपकी मर्जी पे निर्भर है, आप कुछ भी कर सकते हैं अपनी देश काल परिस्थिति के अनुसार। यदि आपको प्रभुत्व बढ़ाना है, विजय प्राप्त करनी है और अपने आप को आपने बहुत आगे बढ़ाना है और आप चाहते हैं कि मेरा नाम हो, सम्मान हो, अपने स्तर को उठाना है, तो रविवार के दिन आप इस प्रयोग को, इस उपाय को कर सकते हैं। सोमवार के दिन जो रखा है, रविवार के दिन इसे बदल दें। किसी विष्णु मंदिर या किसी भी अपने मंदिर पे, किसी भी जगह पे आप इसका विसर्जन कर सकते हैं। ये प्रभुत्व बढ़ाने के लिए है। राजनीतिक लोग और किसी भी बड़े क्षेत्र के लोग इस चीज़ को कर सकते हैं, व्यापारिक लोग भी इसे कर सकते हैं। यदि शत्रु परेशान कर रहा हो, शत्रु से पीड़ा हो रही हो और अपनी जान का भय बन गया हो, तो सोमवार के दिन इसको बदलिए। सोमवार से सोमवार इसको बदलते रहिए और इस प्रक्रिया को निरंतर करते रहिए। कुछ समय पश्चात आपको इसका प्रत्यक्ष लाभ स्वयं देखने में आएगा। 108 दिन के भीतर ही यह उपाय, यह प्रयोग mor pankh का आपको अपना चमत्कारिक परिणाम दिखाना शुरू कर देगा। आप भली भांति इस प्रयोग को समझ चुके होंगे। संक्षिप्त में समझाने का प्रयास किया क्योंकि ज़्यादा समय आप लोगों के पास भी नहीं रहता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग इस चीज़ को समझ चुके होंगे। और अंत में उस mor pankh को हमेशा अपने पास संभाल के रखना है क्योंकि वह एक चमत्कारिक चीज़ है। तो यह जानकारी यदि आप लोगों को पसंद आई तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाकर share कर सकते हैं। यहाँ आप लोगों की मर्जी पे निर्भर रहता है। नए लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसी जानकारी के वीडियो लगातार देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल बेल आइकन को भी वह दबा सकते हैं। तो मिलेंगे ऐसी किसी अच्छी जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।